हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका उत्तराखंड ऑनलाइन एजुकेशन हब में। तो गाइज आज हम करने जा रहे हैं फिजिक्स का चैप्टर फोर्स, गतिकी तथा बल, हिंदी में आपका इस चैप्टर का नेम होगा। इससे पहले गाइज हम थ्योरी के ऑप्टिक्स को कवर अप कर चुके हैं। ह्यूमन आई जो है हमारी वो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, और फिजिक्स का जो बेसिक था जिसमें हमने प्रत्यास्थता क्या होती है और ये क्या होते हैं ये सब भी आपका कवर अप कर लिया था। तो अगर आपने वीडियो अभी तक नहीं देखी है गाइज तो आप वीडियो को देख सकते हो। और अगर आपको इसकी pdf चाहिए, टेस्ट के लिए आपको जो प्रॉपर क्वेश्चंस चाहिए, ये जितने notes हैं, तो उसके लिए आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। 299 का कोर्स है आपका। बढ़ते हैं गाइज, सबसे पहले देखो बात करें हम फोर्स की, तो फोर्स से पहले सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा किसको, गति के बारे में, मोशन होता क्या है आखिर। तो सबसे पहले हम किसके बारे में बातें करेंगे, मोशन के बारे में। मोशन क्या होता है? यदि किसी वस्तु की स्थिति समय के साथ निर्देश बिंदु के सापेक्ष परिवर्तित हो रही है तो वह वस्तु की गति मोशन कहलाती है। सपोज that आपका क्या है, देखो यहाँ वस्तु ऑब्जेक्ट है आपका, यहाँ ऑब्जेक्ट खड़ा है और इस ऑब्जेक्ट की पोजीशन में लगातार चेंजेस हो रहे हैं, किसके रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में। तो आप बोलो जैसे ये पहले यहाँ पे था, दो सेकंड के बाद ये यहाँ चला गया, फिर अगले सेकंड में हमने देखा ये यहाँ चला गया। तो ये जो मोशन हो रहा है गाइज आपका, इसी को आपका क्या कहेंगे, ये जो चेंज हो रहा है उसकी स्थिति में जो परिवर्तन आ रहा है इसी को क्या कहा जाता है, गति कहा जाता है। गति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं हैं, उनमें सबसे पहले आती है दूरी। दूरी का मतलब क्या हो जाएगा आपका गाइज, ये है आपका डिस्टेंस। दो चीजें अलग-अलग होती हैं, एक होता है आपका क्या, डिस्टेंस, और दूसरा होता है डिस्प्लेसमेंट। दूरी किसी गतिमान कण या वस्तु द्वारा किसी मार्ग पर चली गई कुल लंबाई को कण या वस्तु द्वारा चली गई दूरी कहते हैं या डिस्टेंस कहते हैं। यहाँ था ए, यहाँ पे खड़ा था पहले, और वो चल गया आपका यहाँ तक पहुंच गया बी। तो यहाँ से यहाँ तक का इसने जितना भी आपका क्या किया, दूरी तय की है ना, जितना भी ये चला है इसी को हम दूरी कहेंगे। दूसरा क्या होता है, इसी का जैसा होता है विस्थापन। अच्छा, दूरी मापते किसमें है पूछेगा, तो इसके लिए हम मीटर का क्या करेंगे, यूज करेंगे। अब डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ है देखो, सपोज यहाँ से यहाँ तक का पांच मीटर इसने दूरी तय की। अब थोड़े टाइम के बाद ये फिर क्या हो गया, वापस आ गया, और जब ये वापस आया तो फिर से हमारी ए पोजीशन पर पहुंच गया। तो जब हम डिस्टेंस दूरी की बात करेंगे ना, देखो पांच इधर गया और पांच फिर वापस आ गया, तो पांच और पांच कितना हो गया, दस। तो इस केस में इसके द्वारा जो दूरी तय की गई है वो दूरी कितने किलोमीटर की हो जाएगी, दस मीटर। लेकिन विस्थापन डिस्प्लेसमेंट क्या कहता है, प्रारंभिक तथा अंतिम बिंदु के मध्य की न्यूनतम दूरी।
Minimum distance between final and initial point, ये फाइनल पॉइंट है, ये इनिशियल, दोनों पॉइंट एक ही है ना, तो तब दोनों पॉइंट एक ही हो गए तो क्या इसका कोई डिस्प्लेसमेंट होगा? आप बोलोगे सर नहीं होगा। तो इसीलिए ये हो गया आपका विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट हो गया। तो सिंपल डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? Final minus initial. अब विस्थापन क्या है देखो, दूरी हमेशा पॉजिटिव होगी, ये जो दूरी है ये हमेशा कैसी होती है, तो आप बोलोगे सर ये ऑलवेज कैसी होगी, पॉजिटिव। लेकिन जब हम डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं तो ये आपकी क्या हो सकती है, ऋणात्मक, नेगेटिव। कैसे होगी नेगेटिव? जब ये और इधर चले जाए आपका, जब ये क्या हो जाएगा और इधर चले जाएगा, ए को क्रॉस कर जाएगा तो डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव हो जाएगा। दूसरा धनात्मक हो सकता है, बिल्कुल। अगर हम बात करें कोई व्यक्ति ए से बी तक गया पांच मीटर की उसने दूरी तय की, तो इसका डिस्प्लेसमेंट बताओ, तो इसकी दूरी और डिस्प्लेसमेंट बराबर पांच मीटर ही होगी। फिर तीसरा है ये शून्य भी हो सकती है। इस केस में आया हमारा देखो इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट दोनों एक ही हो गए, और इस केस में डिस्प्लेसमेंट जो हो जाएगा वो डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे सर डिस्प्लेसमेंट इस केस में जीरो होगा। तो ये हमने देख लिया। तो ये तीनों चीजें हो सकती है, लेकिन दूरी हमेशा धनात्मक होती है। उसके बाद आ जाता है गाइस स्पीड, जिसे क्या बोला जाता है, चाल। अब चाल क्या है, सीधे आप याद रखो, स्पीड इक्वल टू होती है आपकी डिस्टेंस, डिस्टेंस अपॉन क्या आ जाएगा, टाइम आ जाएगा। जब दूरी बटे समय बोलते हो तो उसे क्या कह देते हैं आपका, चाल कह दिया जाता है। औसत चाल, यहीं से आपका कॉन्सेप्ट निकलता है किसका, एवरेज स्पीड का। तो एवरेज स्पीड भी समझ लेंगे हम यहीं पर। कुल तय की गई दूरी, तो ये हो जाएगा टोटल डिस्टेंस, ये क्या है आपका टोटल डिस्टेंस अपॉन कुल लगा गया समय, टोटल क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा। इसी को क्या बोलते हैं, औसत चाल। अच्छा, एवरेज स्पीड एक और फॉर्मूले से निकलती है, देखो यहीं पर एवरेज स्पीड अगर आपका क्या है, डिस्टेंस इक्वल है, जैसे हमने इधर देखा था एक व्यक्ति ए से बी तक गया, कुछ स्पीड से गया था, सपोज that वो we one speed थी उसकी, यहाँ डायग्राम बना लेते हैं। एक व्यक्ति ने क्या किया, पहले ए से बी तक गया और इस केस में उसकी जो डिस्टेंस थी वो कितनी थी, डी थी, यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस डी थी। स्पीड क्या है पूछे, जब वो यहाँ से यहाँ जा रहा है तो स्पीड है इसकी एस वन। फिर क्या हुआ, या we one बोल लेते हैं, ठीक है। फिर बी से ए तक ये वापस आया, बी से ए तक वापस आने में डिस्टेंस अभी भी उतनी रहेगी, लेकिन इसकी जो स्पीड थी वो कितनी हो गई, we to हो गई। तो उसकी एवरेज स्पीड बताओ बोले, डिस्टेंस समान होने पर एवरेज स्पीड जो होती है वो हो जाती है two V one V two upon V one plus V two. ये भी आपको फॉर्मूला याद रखना है, वो डायरेक्टली पूछ लेता है आपसे, क्योंकि ये सेम है। कुल तय की गई दूरी निकालोगे बट्टे कुल लगा समय करोगे तो फाइनल आपका एक्सप्रेशन जो बनेगा वो two V one V two upon क्या बन जाता है, V one plus V two. जब हम इसकी न्यूमेरिकल वाली वीडियो करेंगे तो मैं जब क्वेश्चन कराऊंगा आपको खुद ही समझ आ जाएगा। चलो नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट है आपका गाइस नेक्स्ट है, किसी क्षण द्वारा या वस्तु द्वारा प्राप्त चाल तात्क्षणिक ताल। अब हमने क्या पढ़ा था, देखो चाल पढ़ा, चाल के बाद आ जाएगा आपका तात्क्षणिक चाल किसे कहते हैं, इंग्लिश में इसको क्या बोल दिया जाता है, इंग्लिश में बोलते हैं इसे इंस्टेंटेनियस स्पीड। अब हम किस पर समझेंगे, ये है देखो इंस्टेंटेनियस स्पीड। मैंने आपसे क्या बोला, एक व्यक्ति ए है, ये व्यक्ति ए बी से यहाँ बी पर जा रहा है और सपोज that इसके पास क्या है, एक मोटरसाइकिल है, इस मोटरसाइकिल पे ये जा रहा है, इसकी जो स्पीड है ना वो चेंज कर रहा है, कभी ये 20 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से जा रहा है, कभी ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव चले जा रहा है, कभी 30 चले जा रहा है। मैंने आपसे बोला ये यहाँ से 2 बजे स्टार्ट हुआ, 2 पी एम पर इसने चलना स्टार्ट किया, 4 पी एम पर ये पहुँच गया। मैंने आपसे पूछा इस व्यक्ति की दो बजकर पंद्रह मिनट और सोलह सेकंड में कितनी स्पीड थी ये बताओ। तो किसी भी व्यक्ति की या किसी भी ऑब्जेक्ट की किसी एट अ पॉइंट, एक छोटे से पॉइंट पर आप जब स्पीड निकालते हो तो उसी को क्या बोल देते हैं, इंस्टेंटेनियस स्पीड बोल देते हैं। तो यहाँ क्या हो जाता है देखो, v equal to limit del t tends to zero, del t time interval बहुत ज्यादा, बहुत छोटा है आपका, del S over del t हो जाता है या इसी को D S over D T. आपको बस परिभाषा याद रखनी है, इसकी डेफिनेशन क्या है, किसी क्षण वस्तु द्वारा एक किसी निश्चित छोटे से टाइम इंटरवल में जो स्पीड होती है उसी को हम इंस्टेंटेनियस स्पीड कहते हैं। अच्छा, स्पीड जैसा ही क्या होता है गाइज आपका वेग, वेग मतलब क्या हो जाएगा, वेलोसिटी होती है। तो इसको भी समझेंगे हम। जैसे हमने देखा था ना डिस्टेंस जो है, डिस्टेंस और स्पीड एक दूसरे के क्या होते हैं, साथ में चलते हैं। ऐसे ही हमारा जो डिस्प्लेसमेंट होता है, अगर हम दूरी की जगह डिस्प्लेसमेंट शब्द का प्रयोग करूँगा तो तब ये क्या हो जाती है, वेलोसिटी हो जाती है। दूसरी चीज क्या याद रखनी है आपको, देखो स्पीड मापी किसमें जाती है पूछे तो स्पीड होती है डिस्टेंस मीटर में मापते हैं, समय सेकंड में मापते हैं। स्पीड कैसी राशि है पूछेगा तो स्पीड आपकी जो चाल होती है कैसी राशि है, अदिश राशि है, मतलब स्केलर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, ये भी आपको याद रखना है। अब आ जाओ डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी में क्या रिलेशन बनेगा, देखो मैंने आपसे बोला वेग किसे कहते हैं, तो आप सीधे बोलोगे जो वेलोसिटी होती है वो डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट ओवर क्या निकल जाती है गाइज आपकी, टाइम निकल जाता है। मतलब अगर आप डिस्प्लेसमेंट में से टाइम को डिवाइड कर दे रहे हो तो आपका आंसर जो आएगा वो वेलोसिटी आ जाएगी। सेम औसत वेग एवरेज अगर वेलोसिटी पूछेगा तो टोटल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, टोटल डिस्प्लेसमेंट अपॉन क्या हो जाएगा, टोटल टाइम हो जाएगा, सेम जैसे स्पीड पढ़े थे।
अब दूसरा क्या है, देखो जो वेग है, जो वेलोसिटी है, वो पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव हो सकती है और क्या हो सकती है, ज़ीरो हो सकती है। क्यों? क्योंकि भैया डिस्प्लेसमेंट क्या था, पॉजिटिव भी हो सकता था, नेगेटिव भी हो सकता था और क्या था, शून्य भी हो सकता था। किसी क्षण में अगर आप वस्तु का वेग निकाल रहे हो, किसी एक निश्चित टाइम पर निकाल रहे हो, तो उसको क्या बोल देंगे हम, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा del R over del T, या इसी को बोलते हैं D R over D T. तात्क्षणिक वेग की दिशा वस्तु के पथ पर गति की दिशा में स्पर्श रेखा की दिशा के क्या होती है, अनुदिश। मतलब जिस साइड पर ना ये जा रहा है आपका ऑब्जेक्ट जाएगा, उसी साइड इसकी वेलोसिटी होगी, ये बोल रहा है। इतनी चीज हमने क्लियर कर ली। दूसरी चीजें क्या देखनी है, जब मैं वेलोसिटी की बात करूँगा गाइस, तो वेलोसिटी के लिए एसआई यूनिट पूछे अगर आपसे, तो इसके लिए भी यूनिट सेम होगी आपकी क्या, मीटर पर सेकंड। लेकिन अगर पूछे वेलोसिटी कैसी राशि है, कैसा है क्वांटिटी, तो आप बोलोगे ये क्या होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है। मतलब इसको क्या बोला जाता है, सदिश राशि कहा जाता है। ये भी आपको याद रखना है। दोनों अलग है, देखो स्पीड अदिश होती है, वेलोसिटी जो है तो ये वो क्या होती है, सदिश राशि होती है। फिर विस्थापन और समय ग्राफ की प्रवणता, प्रवणता को बोला जाता है, ये आपको याद रखना है, ये होता है स्लोप। प्रवणता मतलब होगा स्लोप। क्या देता है, वेग देता है। नेक्स्ट पर देखते हैं इसे। चलो आपको मैंने क्या बताना है, देखो सबसे पहले आपको वेलोसिटी का फॉर्मूला याद करना है। वेलोसिटी क्या होता है, तो आप बोलोगे सर ये होता है डीवी ओवर या डीएस, डिस्टेंस ले लेते हैं इसे, डिस्प्लेसमेंट, डीएस ओवर क्या था, डीटी। ऐसे ही इसके बाद एक त्वरण आएगा, त्वरण को एक्सेलरेशन कहते हैं। एक्सेलरेशन होता है डीवी बाई डीटी, ठीक है। त्वरण किसी कण के वेग के समय के साथ परिवर्तन को, परिवर्तन की दर उसका क्या कहलाती है, त्वरण, acceleration. Rate of change of velocity, rate of change of velocity is called acceleration. औसत त्वरण बोलूँगा तो वेग परिवर्तन बट्टे समय अंतराल हो जाएगा। कोई सेम है आपका, जहाँ भी तात्क्षणिक लगेगा ना, इंस्टेंटेनियस लगेगा, मतलब del V over del T कर देना है आपको। अब आपको यहाँ क्या याद रखना है, देखो जब हम बात कर रहे हैं वेलोसिटी और यहाँ क्या है डिस्प्लेसमेंट, इन दोनों के बीच का ग्राफ ड्रॉ करना है, ठीक हो गया। तो वेग और समय का जो ग्राफ, अब यहीं पर साफ साफ लिखा हुआ है, देखो हमने देखा था अगर मैं इसे एस एज्यूम कर लूँ और ये टी हो जाए मेरा, ठीक है, ये टी और ये एस, तो इन दोनों का ग्राफ हमें ना इस टाइप से मिलता है। ये इसका स्लोप होता है, ये क्या कहलाएगा, स्लोप। तो आप मुझे आपको क्या देखना है, देखो ये है एस, एस का मतलब डिस्प्लेसमेंट, ये है टी टाइम, डिस्प्लेसमेंट और टाइम क्या देता था, वेग। तो इसका जो स्लोप होगा वो मुझे क्या देगा, वेलोसिटी देता है, बस ये याद रखना है आपको। अच्छा दूसरा फिगर बना लेते हैं फिर, देखो दूसरा फिगर मैं ऐसे ही ड्रॉ करूं तो क्या बन जाएगा, डीवी ओवर dt है, मींस आपको जो ग्राफ ड्रॉ करना है वो टाइम और किसमें ग्राफ ड्रॉ करना है, वेलोसिटी में। तो इसके लिए आप जब ग्राफ को ड्रॉ करोगे तो ये बनेगा आपका। अब क्या है देखो v और t, v और t, dv over dt क्या देता है, आप बोलोगे सर एक्सेलरेशन। तो इसका स्लोप मुझे क्या देगा, ये जो स्लोप मिला है ये किसको दिखाएगा, त्वरण को दिखा रहा होगा। किसको दिखाएगा, त्वरण। तो आंसर क्या बनता है, विस्थापन और समय के ग्राफ की प्रवणता या स्लोप क्या देता है, तो आप बोलोगे वेग देता है। ऐसे ही वेग और समय के बीच का ग्राफ क्या देता है पूछेगा, या इसकी प्रवणता क्या देता है पूछेगा, तो प्रवणता क्या देता है आपका, त्वरण को दे देगा, एक्सेलरेशन को दे देगा। इतना I think clear हो गया होगा आपका। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या बनेगा गाइस यहाँ से आपका, देखो अगर हम ग्राफ को ड्रॉ कर रहे हैं, अब यहाँ पर मेरा स्पीड ना, यहाँ क्या है, स्पीड नहीं है, वेलोसिटी नहीं है, इसे मैं वी भी लिख सकता हूँ, ठीक है। अच्छा यहाँ तो ऐसे ही आएगा, ये एस आपका किसको शो कर रहा है, डिस्टेंस को शो कर रहा है। अगर मैं ग्राफ ड्रॉ कर दूं किस किस के बीच में, यहाँ वेलोसिटी ले लूं और यहाँ किसको ले लूं, टाइम को ले लूं, तो तब भी आपका कुछ क्या बनेगा गाइस, ग्राफ बनेगा ना, वेलोसिटी और टाइम। तो इस ग्राफ के बीच का जो एरिया होता है, इसका जो एरिया होगा वो एरिया क्या देता है, आपसे क्वेश्चन पूछता है, तो वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ का जो एरिया होता है, ये एरिया किसको दिखाता है, डिस्प्लेसमेंट को दिखाता है। किसको दिखाएगा गाइस, डिस्प्लेसमेंट, मतलब किसको दिखाता है, विस्थापन। ऐसे ही अगर आप किसके बीच का ग्राफ ड्रॉ कर दे रहे हो, अगर हम ग्राफ ड्रॉ कर दें किसके बीच में, देखो यहाँ मेरा एक्सेलरेशन हो जाए, त्वरण हो जाए और यहाँ समय हो जाए, तो इसके बीच का भी तो कुछ एरिया निकलेगा। तो इसके ग्राफ का जो एरिया होता है गाइज, इसका एरिया मुझे क्या देता है, वेलोसिटी देता है। ये दोनों आपसे बहुत पूछा जाता है एमसीक्यू में, याद रखना है आपको। सीधे पूछेगा त्वरण और समय के बीच का ग्राफ क्या देता है, तो आप बोलोगे त्वरण और समय के बीच के ग्राफ का जो क्षेत्रफल है वेलोसिटी देगा। लेकिन वेलोसिटी और समय के बीच का ग्राफ आपको क्या देगा, एक्सेलरेशन देगा। तो इतनी बात हो गई। त्वरण बता दिया मैंने आपको क्या होता है, देखो डीवी बाई डी टी। त्वरण कैसी राशि है पूछे, क्योंकि हम कैसे निकाल रहे हैं, वेलोसिटी से निकाल रहे हैं ना इसे, तो वेलोसिटी से निकाल लो तो एक सदिश राशि है, वेक्टर क्वांटिटी है। मात्रक पूछेगा तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है।
ये भी देखो, जो वेलोसिटी होती थी, वेलोसिटी पॉजिटिव भी हो सकती थी, नेगेटिव भी हो सकती थी और ज़ीरो हो सकती थी। तो जैसा वेलोसिटी होगी वैसा ही आपको जो देखने को मिलेगा वो एक्सेलरेशन में देखने को मिलेगा। तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और क्या हो सकता है, ज़ीरो भी हो सकता है। लेकिन जब एक्सेलरेशन नेगेटिव होता है तो उसे एक नया नाम दे दिया गया है, उसे मंदन कहते हैं। मंदन मतलब क्या हो गया, रिटार्डेशन। आपने क्या किया, आपकी स्कूटी चल रही है या बाइक चल रही है, आपने ब्रेक लगा दिया, तो ब्रेक लगाने पर मंदन होगा, रिटार्डेशन हो जाता है, बस ये याद रखना है। अगले पर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला है आपका गति के समीकरण। तो अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि मोशन जो है, इक्वेशन कौन कौन सी होती है गति की। तो जब कोई वस्तु सीधी रेखा में एक समान त्वरण से चलती है तो निश्चित समयांतराल में वेग, दूरी तथा त्वरण के मध्य संबंध स्थापित करना क्या कहलाते हैं, गति की समीकरण कहलाती है। कोई ऑब्जेक्ट है वो एक लीनियर मोशन कर रहा है, एक ही लाइन में आपका चल रहा है, तो इसमें जो वेलोसिटी है, जो डिस्टेंस है और जो आपका एक्सेलरेशन है, इनके बीच में जो रिलेशन होगा उसी को हम इक्वेशन ऑफ मोशन कहते हैं। कितनी इक्वेशन ऑफ मोशन होती है पूछेगा तो तीन गति के समीकरण है। पहला होता है v equal to U plus A T, दूसरा s equal to U T plus half A T square और तीसरी होती है v square minus U square equal to two A S. ठीक है, अब यहाँ पर सर टर्मिनोलॉजी कौन कौन सी होती है तो वो समझ लेते हैं। देखो v जो होता है, ये v क्या होगा आपका, फाइनल वेलोसिटी होता है, फाइनल वेलोसिटी, इसे बोलेंगे हम क्या, अंतिम वेग। जब क्वेश्चन आएँगे इससे तब बताऊँगा मैं किस तरीके से इसे यूज करते हैं। जहाँ भी आपको इक्वेशंस में u दिखेगा, ये होती है इनिशियल वेलोसिटी। इनिशियल वेलोसिटी का मतलब क्या हो गया, प्रारंभिक वेग, इसे क्या बोला जाएगा, प्रारंभिक वेग बोला जाएगा। A क्या होता है, तो सर ए एक्सेलरेशन होता है, एक्सेलरेशन का मतलब क्या हो गया, त्वरण हो गया। फिर उसके बाद टी क्या हो गया, टी होता है टाइम, समय के लिए हो जाएगा। एस क्या होता है, एस दिखाता है डिस्टेंस को। बाकी तो यू टी बता ही दिया मैंने आपको, we square बता दिया, यू बता दिया, ए बता दिया, एस बता दिया। कई बार आपका ना एक क्वेश्चन और होता है, एनवे सेकंड में तय की गई दूरी, वो बोल देगा ना आपसे पांचवी, ये है कुल दूरी कितनी तय की है। एक बॉडी है वो दो मिनट में इतना जाती है बोलेगा, उसने कुल कितनी दूरी तय की। लेकिन अगर वो आपसे पूछ दे किसी बॉडी ने दो दूसरे सेकंड में कितनी डिस्टेंस तय की, पाँचवें सेकंड में कितनी डिस्टेंस तय की, तो इसे एस एन का फॉर्मूला होता है, ये भी आपको याद रखना है, u plus half और ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा आपका क्या, अच्छा ए आएगा और साथ में two N minus one, A acceleration है, एन होता है कौन से टाइम की बात चल रही है आपकी, उसने बोला चौथे सेकंड में, पाँचवें सेकंड में, दसवें सेकंड में, तो एन दस रख दोगे वहाँ पर, तो ये एन एच सेकंड में तय की गई दूरी है। तो ये था हमारा जब मोशन लीनियर मोशन होगा। ऐसे ही क्या होता है गाइस, देखो नेक्स्ट होगा आपका प्रक्षेप्य गति, जिसे बोला जाता है प्रोजेक्टाइल मोशन। प्रोजेक्टाइल मोशन की कंडीशन क्या होगी तो वो भी समझ लेते हैं। इसमें क्या होता है देखो, जब किसी पिंड को ऊर्ध्वाधर से भिन्न दिशा में नियत वेग से फेंका जाता है, ऊर्ध्वाधर मतलब वर्टिकल डायरेक्शन में फेंका जाता है, तो उसकी ऊर्ध्वाधर तल में गुरुत्वीय त्वरण के अधीन गति को क्या बोला जाता है, प्रक्षेप्य गति या प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं। सिंपल आपको क्या देखना है, आपने पत्थर फेंका होगा या अगर क्रिकेट खेलते हो तो आप बॉल फेंकते हो, तो बॉल इस तरीके से मोशन करके आपकी क्या आ जाती है, नीचे आ जाती है। इसी मोशन को क्या कहा जाता है, प्रोजेक्टाइल मोशन कहा जाता है। तो इस प्रोजेक्टाइल मोशन में होता क्या है देखो, ये एक्स एक्सिस हो गई, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, ये क्या होगा मेरा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट मतलब क्षैतिज, और ये क्या होगा वर्टिकल component वाई डायरेक्शन में। अब होगा क्या, जब ये क्षैतिज आता है ना तो इसके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट में कोई भी चेंज आता ही नहीं है। चेंज किसमें आता है, चेंज आएगा इसके वर्टिकल कंपोनेंट में, ऊर्ध्वाधर जो भी जा रहा है। अच्छा, ऊर्ध्वाधर में क्यों आया चेंज, क्योंकि पृथ्वी इस पर एक बल लगाएगी, ये बॉल है, ये बॉल पर नीचे की ओर एक फोर्स लगेगा, तो पृथ्वी उसे अपनी ओर आकर्षित कर रही है, इसी वजह से इसका वर्टिकल कंपोनेंट तो चेंज होता है, लेकिन हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट में कोई भी चेंज नहीं आता। क्वेश्चन कैसे बनता है, प्रोजेक्टाइल मोशन में कौन से कंपोनेंट में चेंज आता है, हॉरिजॉन्टल में, वर्टिकल में, दोनों में, इनमें से कोई नहीं। तो किसमें चेंज आता है गाइस, हॉरिजॉन्टल में चेंज आएगा। एग्जाम्पल दिया है इसने, देखो छत से क्षैतिज दिशा में फेंकी गई गेंद की गति जो है वो प्रोजेक्टाइल मोशन है। प्रक्षेप्य गति के दौरान वेग के क्षैतिज मान में कोई परिवर्तन नहीं होता, मैंने बता दिया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट में कोई भी चेंज नहीं आएगा, परंतु ऊर्ध्वाधर घटक वर्टिकल कंपोनेंट का मान लगातार परिवर्तित होता है। किसके वजह से परिवर्तित होता है, गुरुत्वीय त्वरण के वजह से, स्मॉल जी की वजह से। यदि प्रक्षेप्य को क्षैतिज से थीटा कोण पर यू वेग से फेंके तो उड्डयन काल टी, अधिकतम ऊंचाई एच तथा क्षैतिज परास आर को निम्न सूत्र से ज्ञात कर सकते हैं। पहली बात देखो गाइस, जो ये जो प्रोजेक्टाइल मोशन है ना, इसका थोड़ा सा हिंट दिया गया है क्लास टेंथ में, तो हम इसके बस और ज्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं पढ़ना। वैसे फिर इलेवेंथ में जाओगे तो पूरी आपको डेरिवेशन और लंबे हैं, आपको बस समझ लेना है कौन सी चीज क्या होती है। तो इसमें क्या है, तीन चीजों का जिक्र हुआ है। देखो, एक है उड्डयन काल, एक टर्म कौन सी यूज हुई है, उड्डयन काल, इसे टाइम पीरियड कहते हैं। तो ये ऑब्जेक्ट यहाँ से लेकर के इसके पृथ्वी तक, अर्थ के सरफेस में आने तक जो टाइम लगता है ना, इसी को हम क्या बोलते हैं, उड्डयन काल कहते हैं। फिर अधिकतम ऊंचाई देखो, ये ये आपका ऑब्जेक्ट गया है, हम कलर का पेन चेंज करते हैं, ये ऑब्जेक्ट गया है देखो इधर पर गया ना, इसके बाद क्या हुआ, ये नीचे को आना स्टार्ट हुआ, तो ये इसकी मैक्सिमम हाइट कहलाएगी। ये क्या हो जाएगी इसकी, एच मैक्स हो जाएगी गाइज, ठीक है। तीसरा क्या है देखो, परास, क्षैतिज परास क्या है, यहाँ से यहाँ तक पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जो इसकी डिस्टेंस होगी, इस डिस्टेंस को क्या कहा जाएगा? आर कहा जाएगा। और इस आर को ट्रेवल करने में जो टाइम लगेगा उसे क्या बोलूँगा? उड्डयन काल टी बोल दूँगा। बस इतना सा डिफरेंस है आपका। फॉर्मूले क्या है देखो तीनों के। तीनों के फॉर्मूलों को अगर देखते हो तो एच टी की वैल्यू होती है two u sine theta upon g. आपसे क्या पूछेगा? ये जो टाइम है t is equal to two u sine theta upon g, h equal to u square sine square theta upon two g, r होता है u square sine two theta upon g. अब ध्यान से क्या देखो, अधिकतम परास के लिए, मैक्सिमम are के लिए किसी भी आर्टिकल को यहाँ पर हम कुछ वेग से फेंक रहे हैं ना, कुछ थीटा से फेंक रहे हैं एंगल से, किस एंगल पर फेंकें कि ये मैक्सिमम डिस्टेंस को ट्रेवल करे। तो आप देखोगे आर में आ रहा है साइन टू थीटा और साइन टू थीटा में साइन नाइनटी की वैल्यू मैक्सिमम होती है, तो टू थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा नाइनटी, और थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी फोर्टी फाइव। तो प्रक्षेप की गति में, प्रोजेक्टाइल मोशन में मैक्सिमम परास या मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर करने के लिए आपको अपने पिंड को या आपने अपने बॉल को किस एंगल पर फेंकना पड़ेगा, 45 डिग्री पर। इसीलिए देखते हो जो भाला फेंकते हैं, भाला भी अगर फेंकोगे, अगर 45 डिग्री पर कोई फेंक रहा है तो वो मैक्सिमम डिस्टेंस को क्या करेगा, ट्रेवल करेगा। वहीं अगर हम देखें मैक्सिमम हाइट के लिए, अगर आप ये देख रहे हो कि कितने ऊंचाई तक जाए और मैक्सिमम ऊंचाई हो, तो मैक्सिमम ऊंचाई के लिए एंगल की वैल्यू कितनी होती है आपकी, एच मैक्स की बात करूँ तो यहाँ तो डायरेक्टली साइन थीटा बोल रहा है ना, तो ये हो जाएगा आपका कितना डिग्री, 90 डिग्री। तो ये याद रखना है, अधिकतम ऊंचाई के लिए 90 डिग्री के एंगल पर फेंकना पड़ेगा और अधिकतम परास के लिए कितने डिग्री पर फेंकना पड़ेगा, 45 डिग्री पर आपको गेंद को फेंकना पड़ेगा। अगला आ जाता है गाइज आपका, देखो नेक्स्ट टॉपिक है फोर्स। ठीक है, फोर्स होता क्या है, बल वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु को विरामावस्था, गति की अवस्था या गति की दिशा अथवा आकृति में परिवर्तन कर सकता है। सिंपल पता ही है आपको, अगर यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, कोई टेबल रखा हुआ है, मैं इस टेबल पर धक्का लगाऊँगा तो इसकी स्थिति में परिवर्तन होगा, ये थोड़ा आगे की ओर चला जाएगा। तो इसकी स्थिति में परिवर्तन जो कर रहा है, जो कारक परिवर्तन कर रहा है, उसी को क्या बोला जाता है, फोर्स कहा जाता है। अथवा परिवर्तन करने का प्रयास कर रहा करता है तो तब भी वो फोर्स होगा। बल कैसी राशि है पूछे तो बल एक वेक्टर क्वांटिटी या फोर्स। इसका मात्रक क्या होता है, अब देखो F बराबर, आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा F equal to M A, तो M kilogram में मापा जाता है। एक्सेलरेशन अभी मैंने यूनिट बताई आपको क्या होती है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो kilogram metre per second square इसका मात्रक। लेकिन इसके लिए हम एक न्यू न्यूटन के द्वारा बल को समझाया गया था, तो इसीलिए इसकी जो यूनिट है वो किसके नाम पर रखी गई है, न्यूटन। तो बल किसमें मापा जाता है, न्यूटन। अगर न्यूटन ऑप्शन में नहीं है, kilogram metre per second square. अगला आता है गाइज, अच्छा एफ के लिए ठीक है, अभिकेंद्रीय बल, जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार मार्ग पर चलता है तो उस पर एक बल वृत्त के केंद्र की ओर कार्य करता है, इसे क्या बोला जाता है? अभिकेंद्रीय बल कहते हैं। सेंट्रीपिटल फोर्स होता है। ये किसमें होगा आपका? ये आपका सर्कुलर मोशन में होगा। इस तरीके से आपने देखा, अगर ये कोई मोशन कर रहा है या आपने हाथ में रस्सी पे एक पत्थर बाँध दिया, उसे घुमा रहे हो, तो एक बल आपका टुवर्ड्स the centre लगेगा। सेंटर की ओर लगने वाले बल को अभिकेंद्रीय बल और इस बल का अपोज किया जाएगा। ठीक है, तो बल का अपोज जो करेगा उसके लिए अपोजिट डायरेक्शन में जो बल लगेगा उसे कहते हैं अपकेंद्रीय बल। अपकेंद्रीय बल रियलिटी में कोई बल नहीं है, ये एक टाइप का कैसा बल होता है? स्यूडो फोर्स होता है गाइस। स्यूडो मतलब छद्म बल है, मतलब ये आभास होता है, रियलिटी में नहीं हो लगेगा आपका। यदि वस्तु का वेग v तथा वृत्ति पथ की त्रिज्या r हो तो अभिकेंद्रीय त्वरण क्या होता है, ये आपको याद रखना है। एक्सेलरेशन जो होगा वो v square upon are होगा, लेकिन अभिकेंद्रीय बल कितना होता है पूछे, F equal to M V square upon कितना होता है, आर होता है। अभिकेंद्र बल के विपरीत दिशा में कार्य करने वाले बल को क्या, कौन सा बल कहते हैं, अपकेंद्र बल कहते हैं। दूध से क्रीम निकालना किसका एग्जाम्पल है, सबसे ज्यादा पूछा जाता है। तो दूध से क्रीम का निकालना ये कौन सा है, अपकेंद्रीय बल का उदाहरण है। वॉशिंग मशीन आपने देखी होगी, वॉशिंग मशीन भी आपका सेम अपकेंद्रीय बल पर क्या करती है, वर्क करती है। तो इतना हो गया हमारा। एक यहीं पर आप याद रखना, V equal to R omega. V होता है आपका लीनियर रेखीय वेग, रेखीय वेग लीनियर वेलोसिटी कहते हैं इसे। और वहीं अगर हम बात करें आर, तो आर क्या होता है, ये डिस्टेंस, ये ट्रेवल होगी ना, रेडियस हो जाएगी आपकी, रेडियस त्रिज्या। और ओमेगा क्या होता है, ओमेगा होता है कोणीय वेग, एंगुलर मोमेंटम, कोणीय वेग, एंगुलर वेलोसिटी बोला जाएगा। क्वेश्चन पूछ लेता है निम्न में से कौन सा लीनियर वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी में रिलेशन है, तो कौन सा होता है, v equal to R omega, ये आपको याद रखना है। न्यूमेरिकल में भी मैं इसका यूजेस करूंगा। चलो नेक्स्ट पर चल जाते हैं। नेक्स्ट है गाइज आपका इनर्शिया। तो जड़त्व किसे कहते हैं? इनर्शिया क्या है, किसी भी पिंड का ये गुण होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट की ऐसी प्रॉपर्टी जो अपने अंदर होने वाले चेंजेस का विरोध करेगा तो उसी को हम क्या बोलेंगे, इनर्शिया बोलेंगे। गैलीलियो के द्वारा इसको बताया गया था। कई बार गैलीलियो ऑप्शन में नहीं होता तो उसे आप न्यूटन ही करके आना। उसके द्रव्यमान के अनुक्रमानुपाती होता है। अच्छा, अब ये अगर मैं बात करूं, एक छोटा सा है मेरे पास, पांच केजी की बॉल है और एक बॉल है आपके पास कितने की, पचास केजी की। तो मुझे ये बताओ कौन जा, किसको इजीली आप खींच सकते हो? पांच केजी वाले पे इजीली कम फोर्स लगेगा, पचास केजी वाले पे क्या लगेगा, ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। क्यों लगाना पड़ेगा? क्योंकि ये कम, इसका द्रव्यमान कम है, इसका द्रव्यमान ज्यादा है। जिसका द्रव्यमान ज्यादा होगा उसका जड़त्व की प्रकृति, उसके इनर्शिया की प्रकृति ज्यादा होगी। जिसका कम मास होगा उसके लिए जो आपका इनर्शिया है वो भी क्या लगेगा? कम लगेगा। तो मैं डायरेक्टली बोल सकता हूँ जो आपका इनर्शिया होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है? मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। जो बॉडी जितनी हल्की उसका इनर्शिया उतना कम, जो बॉडी जितनी भारी होगी उसका इनर्शिया उतना ही क्या होगा? ज्यादा होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ से न्यूटन के गति विषयक नियम। न्यूटन ने गति से संबंधित मोशन से रिलेटेड कितने नियम दिए पूछे तो कितने नियम हैं इसके? तीन नियम दिए हैं न्यूटन ने। उसमें से पहले नियम को गैलीलियो का नियम भी कहते हैं या इसी को जड़त्व का नियम भी कहते हैं। इस नियम के अनुसार प्रत्येक वस्तु तब तक अपनी विरामावस्था अथवा सरल रेखा में एक समान गति अवस्था में रहती है जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। अगर जैसे हमारा मोशन कर रही है, ये कार है, ये कार अगर पांच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, इस स्पीड से जा रही है, तो इस पर जब तक आप ब्रेक नहीं लगाओगे ना, ये तब तक इसी स्पीड से जाती रहेगी। एक टाइम को हमने मान लिया फ्रिक्शन फोर्स जो है वो इस पर क्या है? जीरो है। तो हमसे क्या बोला गया, पहले नियम में बोला अगर कोई वस्तु गतिमान है तो वो गतिमान ही रहेगी, अगर वो स्थिर है तो स्थिर ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाया जाए। पहली चीज सिंपल हमारी ये बोलती है। इसी का एग्जाम्पल क्या है देखो, जैसे इस गाड़ी में अगर कोई व्यक्ति बैठा है, एकदम से ब्रेक लग जाते हैं ना, तो ब्रेक लगाने पर क्या हो जाता है, आगे की ओर हम झुक जाते हैं। अगर कोई ये बस रुकी हुई है, एकदम से अगर हम बस चला देते हैं तो क्या हो जाता है, आदमी पीछे की ओर चला जाता है। तो ये किसकी वजह से होता है, ये पहले नियम की वजह से होता है, क्योंकि जब हमारी गाड़ी स्थिर थी, कांस्टेंट थी, मतलब रुकी हुई थी, तब हमारी बॉडी भी रुकी हुई है, लेकिन एकदम से गाड़ी चल गई तो हम उसका अपोज करेगी हमारी बॉडी, तो हमारी बॉडी कहाँ की ओर जाती है, पीछे की ओर जाती है। तो ये होता है आपका न्यूटन का पहला नियम। या घोड़े पर आपने देखा होगा, घोड़ा एकदम अगर से रुक जाए तो फिर वहां आगे की ओर झुक जाएगा इंसान, या फिर एकदम चल जाता है तो फिर क्या होता है, पीछे की ओर एकदम झुकता है। या ठीक है, इस टाइप के मतलब बहुत से एग्जाम्पल है हमारे जो न्यूटन के गति के पहले नियम से रिलेटेड होंगे। नेक्स्ट आपका क्या है, न्यूटन का दूसरा नियम। अच्छा, न्यूटन का पहला नियम किसके बारे में बताता है पूछे तो न्यूटन का जो पहला नियम है ना, वो बल की परिभाषा के बारे में बताता है। फर्स्ट लॉ जो है, फर्स्ट लॉ आपका ये किसके बारे में बताता है, परिभाषा देता है। लेकिन जो दूसरा है वो बल का सूत्र देता है। सेकंड लॉ क्या देता है पूछे तो सेकंड लॉ क्या देता है, बल का सूत्र देगा, फोर्स का फॉर्मूला देगा। ये आपको दोनों चीजें याद रखनी है। अब इसने बोला क्या था देखो दूसरे नियम में, इस नियम के अनुसार किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर, सीधे याद रखो F proportional to dP over dt, संवेग परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है, फोर्स कहा जाता है।
इसी संवेग से P equal to M V होता है, देखो D M V over D T. तो यहाँ से F की वैल्यू आपकी आ जाती है m into D V over D T. M D V over D T, कोई D V over D T अभी हम पढ़ के आए हैं acceleration, F equal to M A. तो ये F equal to M A नहीं होता है, मेन नियम आपका याद रखना, ये तो हमने डिराइव किया है। मेन रूल जो न्यूटन का है वो बोलता है संवेग परिवर्तन की दर बल के क्या होती है, समानुपाती होती है। तो किसी वस्तु पर कार्यरत बल F, वस्तु के द्रव्यमान m तथा उत्पन्न त्वरण a के गुणनफल के बराबर होता है। तो F बराबर ma आया, कैसे आया मैंने आपको बता दिया। एग्जाम्पल गेंद कैच, तो गेंद कैच करते समय अपने हाथ को पीछे की ओर खींचना और ऊंची कूद के खिलाड़ी का स्पंज के गद्दे पर गिरना, ये सब आपके किसके रूल्स होते हैं, गति के दूसरे नियम के अंडर आएंगे। थर्ड नियम क्या कहता है गाइस, इसी को क्रिया प्रतिक्रिया, एक्शन रिएक्शन फोर्स भी कहा जाता है। एक्शन और रिएक्शन, ठीक है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कौन सा है पूछता है डायरेक्टली, तो आप बोलोगे तीसरा नियम है। इसमें क्या बोला गया है, इस नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया की सदैव समान एवं विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। जैसे तैरते समय पानी के पीछे की ओर धकेलना, आपने देखा होगा तैराक क्या करता है, पानी पीछे की ओर डालता है, तो वो जो पानी है उस पर बल लगाएगी और वो कहाँ जाएगा, आगे जाएगा। या जैसे हम चलते हैं ना, तो हम पृथ्वी पर अपना पांव रखते हैं, पृथ्वी को पीछे की ओर धकेलते हैं और पृथ्वी हम पर बल लगाती है, उस बल की वजह से हम क्या करते हैं, आगे की ओर जा पाते हैं। बंदूक से गोली चलाने पर बंदूक को पीछे की ओर हटना, आपने देखा होगा कंधे पर लगा रखते हैं तो वहां पर पीछे की ओर झटका लगता है, बंदूक आगे की ओर जाएगी गोली, लेकिन बंदूक पीछे की ओर झटका देगी, काहे की वजह से, क्रिया प्रतिक्रिया के नियम की वजह से। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आपके हैं गति के तीसरे नियम से। नेक्स्ट आ जाता है गाइस, टर्म्स आई थी, हमने देखा था टर्म कौन सी यूज हुई थी, संवेग आपका यहाँ पर यूज हो रहा था। संवेग को कहते हैं मोमेंटम। है क्या मोमेंटम, ये देख लो। किसी वस्तु के वेग के मापन को संवेग कहते हैं। P equal to क्या होता है आपका, m into we. तो वेग के मापने के लिए, वेलोसिटी को मेजरमेंट करने के लिए किसका यूज किया जाता है, P का, मोमेंटम का। अर्थात किसी वस्तु का संवेग वस्तु के द्रव्यमान तथा उसके वेग के गुणनफल के बराबर होता है। P से प्रदर्शित करते हैं, बताई दिया P is equal to क्या होता है, m into we. उसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है संवेग संरक्षण का नियम। संवेग संरक्षण के नियम से भी आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है। इसका एसआई मात्रक केजी मीटर प्रति सेकंड होता है, तो ये तो हमने देख ही लिया था। देखो P is equal to क्या बोला था मैंने आपसे? P equal to M into V तो m होता है आपका क्या? Kg और v होती है आपकी क्या? मीटर पर सेकेंड। तो यहीं से निकाल दिया इन्होंने kg metre पर सेकेंड। कैसी राशि है पूछे तो संवेग एक सदिश राशि है, क्योंकि वेलोसिटी भी सदिश राशि होती है। इसकी दिशा वस्तु के वेग की दिशा में होती है। जिस साइड पर आपकी वस्तु जा रही है उसी साइड आपका क्या होगा? मोमेंटम लगेगा। जैसे ये आपके ऑब्जेक्ट है, ये बॉल है, ये इधर जा रही है तो मोमेंटम भी इधर होगा। ये अगर इधर जा रहा है तो मोमेंटम इधर ही को आपका हो जाएगा। अगला होता है आपका संवेग संरक्षण का नियम, law of conservation of momentum. इस नियम के अनुसार बाह्य बल की अनुपस्थिति में किसी निकाय का रेखीय संवेग क्या रहता है? संरक्षित रहता है। बस यही आपको याद रखना है। अगर एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया गया है तो जो आपका रेखीय संवेग है, लीनियर मोमेंटम है, वो क्या रहेगा? कंजर्व रहेगा, संरक्षित रहेगा। माना दो पिंड जिनके द्रव्यमान m1, m2 है तथा u1 व u2 वेग से एक दूसरे के विपरीत दिशा में गतिमान है। यहाँ बना लेते हैं, देखो ये आपका m1 है और ये आपका क्या है? M2 है। ये क्या कर रहे हैं? ये इधर v1 velocity से आ रहा है और ये इधर क्या आ रहा है? V2 velocity से। दोनों पिंडों की टक्कर के बाद वेग क्रमशः v1 व v2 है तो रेखीय संवेग संरक्षण के नियम के अनुसार टकराएँगे ना, टकराने के बाद ये फिर वापस आ जाएगा इधर की ओर और, इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई? V1 हो गई। ये u1 ले लो पहले, ये u1 initial के लिए लिया हमने, और ये जो था ये फिर वापस इस ओर जाने लगेगा किससे? V2 velocity से। तो संवेग संरक्षण का नियम कहता क्या है गाइज? देखो संवेग संरक्षण का आपका नियम बोलता है टक्कर से पहले जो संवेग है m1 u1 plus m2 u2, फिर बाद में चले गए इधर m1 v1 plus m2 m2 v2, ये दोनों जो संवेग हैं क्या रहेंगे? इक्वल रहेंगे। मतलब टक्कर से पहले मोमेंटम और टक्कर के बाद का मोमेंटम ये कंजर्व है, जितना मोमेंटम पहले था उतना ही मोमेंटम बाद में रहेगा। नेक्स्ट है आपका आवेग। एक टर्म यूज होती है गाइज हमारे एनसीईआरटी में दी गया है इंपल्स। आवेग को क्या बोला जाता है? तो आवेग होता है इंपल्स। अगर कोई बहुत बड़ा फोर्स आपका छोटे से टाइम के लिए लगाया जाता है तो उसको क्या बोल देते हैं? इंपल्स बोल देते हैं। किसी वस्तु पर क्षण भर के लिए लगाया गया बल आवेग कहलाता है। जैसे गेंद का बल्ले से टकराना, एकदम से आप देखते हो अगर ये बैट है आपका, बैट पर बॉल आ रही है और एकदम चले जा रही है, छोटे से टाइम पीरियड के लिए फोर्स लगाया गया और उस बॉल को बाउंड्री लाइन से बाहर फेंक दिया, तो इस छोटे से टाइम के लिए जो फोर्स लगा इसी को हम क्या बोलते हैं? इंपल्स कहते हैं।
जैसे गेंद का बल्ले से टकराना। यदि कोई बल F अत्यंत कम समय के लिए किसी पिंड पर लगता है तो बल और समयांतराल डेल्टा टी का गुणनफल क्या देता है हमें? आवेग देता है। तो सिंपल इंपल्स का फॉर्मूला आपको याद रखना है, F cross delta T. कैसी राशि है पूछे तो ये कैसी राशि है? वेक्टर क्वांटिटी है। आवेग और संवेग परिवर्तन ये दोनों क्या होते हैं आपके? इक्वल होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। क्यों होगा देखो, F equal to मैंने आपको बताया m into A into delta T हो जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हो m into V upon delta T into delta T, delta T से डेल्टा टी कैंसिल, m और v, m और v क्या देता था? ये p ही तो देता था। तो impulse equal to M V equal to क्या आ जाएगा? मोमेंटम। ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछता है, निम्न में से कौन सी दो राशियों की विमाएँ एक समान होंगी? तो आवेग और ये दोनों क्या होते हैं? समान होते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड आपका घर्षण। घर्षण किसे कहते हैं? देखिए फ्रिक्शन की अगर हम बात करें, जब एक वस्तु गति करती है अथवा गति करने का प्रयत्न करती है तब उसके संपर्क तलों पर स्पर्श रेखी दिशा में एक बल क्या करता है? कार्य करने लगता है। अब इसका मतलब क्या है देखो, सपोज that आपके पास दो सरफेसेस हैं, ठीक है, ये सरफेस है आपकी और इस पर एक हमने क्या रखा है? ब्लॉक रखा हुआ है। तो जब इस ब्लॉक पर हम फोर्स लगाते हैं, इस पर धक्का लगाते हैं, तो इस ब्लॉक और इस सरफेस के ऊपर यहाँ पर एक क्या लगता है, दोनों सतहों के मध्य एक बल लगता है, उसी बल को क्या कहा जाता है? घर्षण बल कहा जाता है। जो वस्तुओं की सापेक्ष गति का विरोध करता है यह बल घर्षण बल कहलाएगा। मतलब ये जो मोशन है ना, इस मोशन का अपोज करेगा, इसी को हम फ्रैक्शन फोर्स कहेंगे। जैसे नंगे पैर कीचड़ में चलना, वहाँ पर क्या होता है आपका? फ्रैक्शन फोर्स लगता है। नेक्स्ट है आपका गुरुत्व केंद्र। किसी वस्तु का गुरुत्व केंद्र, सेंटर ऑफ ग्रेविटी, वह बिंदु है जिस पर वस्तु का समस्त भार क्या करता है? कार्य करता है। किसी वस्तु के गुरुत्व केंद्र की स्थिति वस्तु के आकार पर निर्भर करती है, मतलब किस टाइप की बॉडी है वो, उस ये जो बॉडी है ना, ये बॉडी के शेप पर डिपेंड करेगा कि किसी वस्तु का गुरुत्व केंद्र सदैव वस्तु में ही हो। अब ऐसा पॉसिबल नहीं है, जैसे अंगूठी का गुरुत्व केंद्र उसके कहाँ होता है? खाली स्थान में होता है, बीच में होता है आपका। नेक्स्ट टॉपिक आता है गाइज आपका स्थिरता। देखो स्थिरता में क्या है आपका, किसी पिंड की वह क्षमता जो पिंड को उसकी स्थिति से विस्थापित करने पर भी उसे संतुलन में बनाए रखती है, पिंड की क्या कहलाती है? स्टेबिलिटी कहलाती है। अब ये जो स्टेबिलिटी होती है ना, इसको समझते हैं हम क्या है।